जै श्री राम दोस्तों दोस्तों हनुमान चालीसा की हमारे हिंदू धर्म में बहुत जादा महत्वता है हम लोग सब हिंदूस जो है and even मैं और मुसलिम्स के बारे में भी जानती हूँ और भी कम्यूनिटीज में हनुमान चालीसा को पढ़ना बहुत शुब माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि दिन में साथ बार जो हनुमान चालीसा का पार्ट करता है उसको कभी भी डर नहीं लगता कोई संकट उसके सामने नहीं आता कहते हैं कि जिस पे शनी जिनका भारी चल रहा होता है उनकी कुंडली में, तो उसमें भी उनको काफी उससे सुकून मिलता है हनुमान चालीसा के पार्ट से, कश्ट तो जिंदगी में आते ही हैं दोस्तों, लेकिन कश्टों को सहने की शक्ती, जैसे कहते हैं कि एक कुशन में लपेट के अगर कोई आपको मुक्का मार रहा है, और एक सीधा मुक्का मार रहा है, तो जो इंपैक्ट होता है ना परिशानी का, वो थोड़ा कम होता है, या यह कहिए कि हमारी सहने की शक्ती बढ़ जाती है, तो दोस्तों, मैं कोई घ्यानी पंडित रही हूं, लेकिन हाँ, मैं हनुमान चालीसा का पार्ट करती हूं, और मैं बहुत दिन से अपने लिए ही यूट्यूब पे या दूसरे चानल्स पर ढूंड रही थी, कि मुझे कोई ऐसा मिल जाए अप, जहां बिना म्यूजिक के जैसे हम खुद पार्ट करते हैं ना हनुमान चालीसा का, ऐसा कुछ मुझे मिल जाए, जिससे कि मैं, जैसे सात बार पार्ट करना होता है, supposing हम लोग working हैं, अगर हम लोग जा रहे हैं, तो ऐसे सात बार वो हो के हमारा traveling time में वो पढ़ा जा सके, या हमारा उसमें जैसे music और इसके साथ जो ये सब बज़ते हैं ना, उसमें time बहुत जादा लग जाता है और हम सात बार कई बार complete नहीं कर पाते ऐसा मुझे खुद को feel हो रहा था कि शायद मैं इतना time नहीं दे पाती हूँ, हनुमान 40 के part करने में, तो मैं आज क्या करने जा रही हूँ, इस वीडियो में तो मैं सिर्फ एक बार हनुमान 40 का पूरा आपको पढ़के बताऊंगी, of course मैं भी Google से देख रही हूँ, मुझे याद नहीं रहता है, मैं भूल जाती हूँ बीच बीच में, तो मैं अपने लिए ही उसको एक बार पढ़ूंगी, और साथ में उसका हिंदी में मीनिंग, क्योंकि हम लोग पढ़ते तो हैं, लेकिन उसका पूरा मतलब जो है वो हमको नहीं पता होता, तो इस वीडियो में म पार्ट खुद अपने आप करने जा रही हूँ, जो कि एक प्रॉपर, विदाउट एनी म्यूजिक, कोई पीछे म्यूजिक बाग्राउंड आपको नहीं मिलेगा, बस अनुमान चालीसा का पार्ट होगा, सिंपल तरीके से, ताकि आप अगर चाहें, तो उसको अपने पास दाउन्डोड भी कर सकते हैं, और कभी भी ट्राविल करते हुए अपने ओफिस में, लंच टाइम में, या आप कहीं भी बैठे हैं, गार्डन में, अपने कानों पे अपने एर प्लंक्स लगा के उसको आप सुन सकते हैं, इस चीज की मैं थोड़ी कमी महसूस कर रही थी, कुछ मिलनी पाया, तो चलो, सबसे पहले शुरू करते हैं, अनुमाज चालिसा का पाथ, सबसे पहले है दोहा, श्री कुरुचरण सरोज रज, निजमन मुकुर सुधारी, बर्नव रगुवर विमल जसु, जोदायक फलचारी, श्री गुरु महराज के चरण कमलों की धूल से अपने मन रूपी दरपन को पवित्र करके श्री रगुवीर के निर्मल यश का वर्णन करती हूँ, जो चारों फल, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को देने वाला है, बुधी हीन तनुजान के सुमिरो पवन कुमार, बल बुधी विद्या देहु मोही, हरहु कलेश विका हे पवन कुमार, मैं आपको सुमिरन करती हूँ, आप तो जानते ही है कि मेरा शरीर और बुधी निर्बल है, मुझे शारीरिक बल, सुबुधी एवं ज्यान दीजिए और मेरे दुखों वद्धोशों का नाश कर दीजिए चौपाई, जै हनुमान ज्यान गुण सागर, जै कपी सति हुलोक उजागर, श्री हरुमान जी आपकी जै हो, आपका ज्यान और गुण अता है, हे कपीश्वर आपकी जै हो, तीनों लोकों स्वर्ग लोक, भू लोक और पाता लोक में आपकी कीरती हो राम दूत अतुलित बल धामा अंजनि पुत्र पवन सुत नामा हे पवन सुत अंजनी नंदन आपके समान दूसरा बलवान नहीं है महावीर विक्रम बजरंगी कुमत निवार सुमति के संगी हे महावीर बजरंग बली आप विशेश पराक्रम वाले हैं आप खराब बुद्धी को दूर करते हैं और अच्छी बुद्धी वालों के साथी सहायक हैं कंचन बरन बिराज सुबेशा कानन कुंडल कुंचित केशा आप सुनहले रंग सुन्दर वस्तरों कानों में कुंडल और घुंगराले बालों से सुशोभित है हाथ बज्र और ध्वजा विराजे कांधे मूझ जनेव साजे आपके हाथ में बज्र और ध्वजा है और कंधे पर मूझ के जनेव की शुबा है शंकर सुवन केसरी नंदन तेज प्रताप महा जग वंदन हे शंकर के अवतार हे के सरी नंदन आपके पराक्रम और महान यश्की संसार भर में वंदना होती है विद्यवान गुड़ी अतिचातुर राम काज करिबे को आतुर आप प्रकांड विद्या निधान है गुडवान और अत्यंत कार्य कुशल होकर श्री राम काज करने के लिए आतुर रहते हैं प्रभु चरित्र सुनीवे को रसिया राम लखन सीता मन बसिया आप श्री राम चरित सुनने में आनंद रस लेते हैं श्री राम, सीता और लखन आपके हिरिदय में बसे रहते हैं सूक्ष्म रूप धरी सियही दिखावा, विकट रूप धरी लंक जरावा आपने अपना बहुत छोटा रूप धारन करके सीता जी को दिखलाया और भयंकर रूप करके लंका को जलाया भीव रूप धरी असुड सहारे राम चंदर के काज सवाये आपने विकराल रूप धारन करके राक्षसों को मारा और श्री राम चंदर जी के उद्येशों को सफल कराया लाय सजीवन लखन जियाये श्री रगुवीर हरश उरलाये आपने संजीवनी बूटी लाकर लक्षमन जी को फिर से प्राण दिये जिससे श्री रगुवीर ने हर्शित होकर आपको ह्रेदे से लगा लिया रगुपति कीनी बहुत बढ़ाई तुम मम प्रिय भरत संभाई श्री राम चंदर जी ने आपकी बहुत प्रशंसा की और कहा कि तुम मेरे भरत भाई जैसे प्यारे हो सहस बदन तुम रोजस गावे अस कही श्री पति कंठ लगावे श्री राम ने आपको यह कहकर हिदे से लगा लिया कि तुम्हारा यश हजार मुक्ष से सराहनिय है सनका दिक ब्रह्मा दिमुनी सा नारद सारत सहित अहिसा श्री सनक श्री सनातन श्री सनन्दन श्री सनन्त कुमार आदी मुनी ब्रह्मा आदी देवता नारद जी सरस्वती जी शेशनाग जी सब आपका गुणगान करते हैं जम कुबेर दिगपाल जहां ते कभी को विद कही सके कहां ते यमराज कुबेर आदी सब दिशाओं के रक्षक कवी विद्वान पंडित या कोई भी आपके यश का पूंतह वेर्नन नहीं कर सकते तुम उपकार सुग्रीव ही कीना राम मिलाय राजबद दीना आपने सुग्रीव जी को श्री राम से मिलाकर उपकार किया जिसके कारण वे राजबने तुमरो मंत्र विभीशन माना लंक के स्वर्भए सब जग जाना आपके उपदेश का विभीशन जी ने पालन किया जिससे वे लंका की राजबने इसको सब संसार जानता है जो सूर्य इतने योजन दूरी पर है कि उस पर पहुँचने के लिए हजार योग लगे दो हजार योजन की दूरी पर स्थित सूर्य को आपने एक मीठा पल समझ कर निगल लिया प्रभु मुद्रिक का मेली मुखमाही जलदी लांगी गए अचरजनाही आपने श्री राम चंद्र जी की अंगुटी मुँ में रखकर समुद्र को लांग लिया इसमें कोई आश्चर नहीं है संसार में जितने भी कठिन से कठिन काम हो वो आपकी कृपा से सहज हो जाते है राम दुवारे तुम रखवारे होतन आग्या बिनुपैसारे श्री राम चंद्र जी के दुवार के आप रखवाले है जिसमें आपकी आग्या के बिना किसी को प्रवेश नहीं मिलता अर्थात आपकी प्रसनता के बिना राम की कृपा दुरलब है सब सुख रहे तुम्हारी सरना तुम रक्षक काहू को डरना जो भी आपकी शरन में हाते हैं उन सब ही को आनन प्राप्त होता है और जब आप रक्षक हैं तो फिर किसी बात का डर क्या आपन तेज समहारों आपे तीनों लोक हांकते कापे आपके सिवाए आपके वेग को कोई नहीं रोक सकता आपकी घरजना से तीनों लोक कापते हैं भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे जहां महावीर हनुमान जी का नाम सुनाया जाता है वहां भूत पिशाच कोई भी पास नहीं फटक सकते नासे रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत बीरा वीर हनुमान जी आपका निरंतर जब करने से सब रोग चले जाते हैं और सब पीड़ा मिट जाती है संकटते हनुमान छुड़ावे मन क्रम वचन ध्यान जो लावे हे अनुमान जी विचार करने में, कर्म करने में और बोलने में जिनका ध्यान आप में रहता है उनको सब संकटों से आप छुडाते हैं सब पर राम तपस्वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा तपस्वी राजा श्री राम चंदर जी सब सिश्रेश्ट हैं उनके सब कारेओं को आपने सहज में कर दिया अराम से कर दिया और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन भल पावे जिस पर आपकी कृपा हो वह कोई भी अभिलाशा करे तो उसे ऐसा फल मिलता है जिसकी जीवन में कोई सीमा ही नहीं होती चारों जुग परताप तुम्हारा है परसिद्ध जगत उजियारा चारों योगों सत योग तुरेता योग द्वापर योग कल योग में आपका यश फैला हुआ है जगत में आपकी कीरती सर्वत्र प्रकाश मान है है Σुरी राम के दुलारे आप सज्जनों की रक्षा करते हैं और दुष्टों का नाश करते हैं अश्ट सिद्धी नौ निधी की दाता असबर दीन जानकी माता आपको माता श्री जानकी से ऐसा वरदान मिला हुआ है जिससे आप किसी को भी आठो सिधियां और नो निधियां दे सकते हैं राम रसायन तुम्हेरे पासा सदा रहो रघुपती की दासा आप निरंतर श्री रघुनात जी की शरण में रहते हैं जिससे आपके पास बुढ़ापा और असाध्य रोगों के नाश के लिए राम नाम की ओशदी है तुम्हेरे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख बेसरावे आपका भजन करने से श्री राम जी प्राप्त होते हैं और जनम जनमांतर के दुख दूर होते हैं अंत काल रगुबर पुरजाई जहां जनम हरी भक्त कहाई अंत समय श्री रगुनात जी के धाम को जाते हैं और यदि फिर भी जनम लेंगे तो भक्ती करेंगे और श्री राम भक्त कहलाएंगे और देवता चितन धरही हनुमत सेई सर्वसुख करही हे हनुमान जी आपकी सेवा करने से सब प्रकार के सुख मिलते हैं फिर अन्य किसी देवी देवता की आवशक्ता नहीं रहती संकट कटै मिटै सब पीरा जो सुमिरै हनुमत बलिबीरा हे वीर हनुमान जी जो आपका सुमिरन करता है उसके सब संकट कर जाते हैं और सब पीड़ा मिट जाती है जै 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 हनुमान गुसाई कृपा करहू गुरुदेव की नाई हे स्वामी हनुमान जी आपकी जै हो जै हो आप मुझ पर कृपालू श्री गुरू जी के समान कृपा कीजिए जो सत बार पाठ कर कोई छुटे ही बंदी महासुख होई जो कोई इस हनुमान चालीसा का सौ बार पाठ करेगा वो सब बंधनों से छूट जाएगा और उसे परम आनन्द मिलेगा जो यह पढ़े हनुमान चालीसा होई सिद्धी साखी गौरी सा भगवान शंकर ने यह हनुमान चालीसा लिखवाया इसलिए वे साक्षी हैं कि जो इसे पढ़ेगा उसे निश्चे ही सफलता प्राप्त होगी तुलसी दास सदा हरी चेरा कीजे नाथ हिदय महाडेरा हे नाथ हनुमान ची तुलसी दास सदा श्री हरी राम का दास है इसलिए आप उसके हिदय में निवास कीजिए तो दोस्तो भूल चुक माफ अगर कोई भी उचारण में मुझसे कोई गलती हुई हो तो शमा कीजेगा ये जो इसका मतलब मैंने ये निकाला था ये क्रेडिट्स मैं दे दूँ हनुमान 40 हिंदी.com ऐसे करके मैंने साइट से उठाया है और हाँ बस अभी एक और वीडियो लोड कर रही हूँ जिसमें मैं सिर्फ हनुमान 40 का पार्ट करूँगी साथ बार तो आप भी अगर उसे चाहे तो अपने पास डाउनलोड करके रच सकते हैं आप अगर योट्यूब को फॉलो करते हैं तो आपने देखा होगा बहुत सी साइट्स पे डाउनलोड करने की ऑप्शन नहीं होती है पता नहीं लोग क्यों नहीं रखते एक भगवान का नाम है जो सब लोग लेना चाहते हैं चाहे आपके पास उस वक नेट की सुईधा हो या ना हो और डाउनलोड अगर आपके पास नहीं होता तो अगर बाईचांस आप ट्रावलिंग में है या आपका नेटवर्क जो है वीक है तो आपके वो जो पार्ट होता है वो बीच में रह जाता है तो मैं आपको वो option दूँगी आप उसको अराम से डाउंलोड कर सकते हैं जै श्री राम पवन सुत्व हनुमान कीजे